Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे। इकोनॉमी का टॉपिक है ये, इकोनॉमी का जो सिलेबस है UPSC का और बाकी सारे स्टेट एग्जाम में, और वो टॉपिक है आपका Q COMMERCE का। आपने ई कॉमर्स के बारे में सुना होगा, अब ये नई बला क्या है, Q COMMERCE क्या है। कुछ दिन पहले भी ऐसा हुआ था, मैं अपने एक दोस्त के घर पे था, तो डिसाइड हुआ कि चलो कुछ घर पे ही बनाते हैं। फिर हमने ब्रेड अंडे और जो आपका दूध होता है वो ऑर्डर करा। तो यही डिसाइड हो रहा था कि नीचे कौन जाएगा उसको ऑर्डर करने के लिए। तो क्या करा, ग्रोफर से हमने ऑर्डर करा और ग्रोफर से 10 मिनट के अंदर आपका ऑर्डर भी आ गया। ये मैं यहाँ पे ग्रोफर्स को प्रमोट नहीं कर रहा, पर एक्चुअली मैं भी बहुत सरप्राइज था कि मुझे लग रहा था दिन लग जाते हैं, आधा मतलब एक डेढ़ घंटा लग जाएगा आने में, पर वो 10 मिनट के अंदर डिलीवर करके चला गया। तो मैं बहुत सरप्राइज था। फिर मैंने उससे पूछा कि क्या सीन है, तो उसने बताया आजकल इतनी जल्दी डिलीवरी हो जाती है, और ये इस वजह से हो रही है क्योंकि Q COMMERCE है, quickcommerce जो होता है उसके अंदर। और ये अगेन एज I said कि मैं ग्रोफर्स को कोई प्रमोट नहीं कर रहा, बट एक्चुअली न्यूज़ ही यही आई है कि जो ग्रोफर्स करके ऑनलाइन ग्रोसरी आपका जो ग्रोसरीज प्रोवाइड करता है आपका बिग बास्केट, ग्रोफर्स आपके नाम सुने होंगे, तो काफ़ी टाइम से ग्रोफर्स बिग बास्केट से पीछे चल रहा था ये ऑनलाइन ग्रोसरीज डिलीवर करने के लिए। तो उन्होंने क्या करा, अपने आप को रीब्रांड कर लिया है as a new company by the name of Blinkit. इसको अगर ब्रेक करें, ब्लिंक इट मतलब सिर्फ ब्लिंक करो और एकदम से आपका ऑर्डर आ जाएगा, इतनी जल्दी ऑर्डर आपका डिलीवर आ जाएगा। सो, ये Q COMMERCE के अंडर है। तो इसमें ऑब्जेक्टिव इनका यही है कि मार्केट शेयर को दोबारा से रिकैप्चर करने के लिए, जैसे Q COMMERCE बढ़ रहा है आपका कोरोना वायरस के बैकग्राउंड में कुछ ज़्यादा ही इसमें ग्रोथ हुई है, तो इस क्यू मतलब ई कॉमर्स से हटके आपका Q COMMERCE की तरफ जा रहा है, तो इस वजह से उसने रीब्रांड करा है अपने आप को। जैसे मैंने आपको बताया था कि after losing significant market share to Big Basket over the years, Grofers is backed by SoftBank. ठीक है, तो इसने अपना नाम भी चेंज करा है और वर्किंग मॉडल भी अपना चेंज करा है। ठीक है, और ये ऑब्जेक्टिव इस वजह से है कि लोगों को बताने के लिए कि अब हम ग्रोसरीज और ज़्यादा जल्दी डिलीवर करेंगे। तो friends again I will discuss this topic in a three C approach. Context तो मैंने आपको बता दिया, फिर कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट, कॉम्प्रिहेंसिव वे में मैं आपको सारी डायमेंशन बताऊंगा कि है क्या, इसके डिफरेंट नाम क्या हैं, डार्क स्टोर्स क्या होते हैं, ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक, और फिर इसकी क्या रीजंस हैं, इसका क्या फ्यूचर है एंड वे अहेड, क्योंकि ई कॉमर्स का टॉपिक या फिर Q COMMERCE का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ऐसे शब्द जैसे Q COMMERCE अगर आप यूज़ करेंगे तो UPSC वालों को लगेगा, इवैल्यूएटर्स का लगेगा कि यस, कि कैंडिडेट में दम है, उसे अपडेटेड है, उसे पता है। तो अब हम बात करते हैं तो Q COMMERCE एग्जैक्टली क्या है। Q commerce means quick commerce, here Q means quick commerce. ठीक है, it is also known as on demand delivery, rapid delivery and e grocery.
ग्रोसरीज पहले भी आपको आई जाती थी, मतलब पर क्या होता था कि बल्क में लोग ऑर्डर कर रहे हैं, उसको काफ़ी दिन लग रहे हैं आने में, तो वो होता था। लेकिन अब क्या है, quickcommerce में क्या कहते हैं कि बहुत जल्दी आपकी डिलीवरी हो रही है एक घंटे के अंदर, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि Q COMMERCE और ई कॉमर्स कुछ ज़्यादा फर्क है। Q COMMERCE actually e commerce ही है, जैसे आप अमेज़न से ऑर्डर करते हैं, कुछ चीज़ें ऑर्डर करते हैं, बट यहाँ पे क्यू का मतलब है बस a newer faster form of delivery. जो उसका वर्किंग मॉडल है और जो फास्ट डिलीवरी है वो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। यहाँ पर यही मेन फर्क आता है, ठीक है। बाकी सब एस्पेक्ट काफी हद तक सेम है, बट फर्क कहाँ पे आता है, स्पीड ऑफ डिलीवरी में। So it refers to company that deliver goods, typically groceries, in under an hour और as quickly as in ten minutes. जैसे मैंने आपको टेन मिनट्स का बताया था, टेन फिफ्टीन मिनट्स में सच में इतनी जल्दी आ गई थी ग्रोसरीज। आप अपने लेवल पे भी ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक बताइएगा कमेंट सेक्शन पर टाइप करके। तो इतनी जल्दी जो डिलीवरीज होती है वो Q COMMERCE होता है। It's a e commerce plus speedy commerce, तो उसको कंबाइन कर देते हैं तो वो बनता है आपका Q COMMERCE. इसका वर्किंग एस्पेक्ट क्या है, तो इसमें दो ही चीजें हैं कि पहली बात तो ये वर्किंग एस्पेक्ट, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है कि दस मिनट के अंदर आपकी डिलीवरीज हो जाती हैं। कैसे होती है, क्या ग्रोसरी, ये जो आपके डिलीवरी पार्टनर्स होते हैं किसी ग्रोसरी शॉप पे जाके वहां से खरीद के आपको डिलीवर करते हैं, किस तरीके से करते हैं। इसका वर्किंग मॉडल क्या है, एक तो ये कि माइक्रो वेयर हाउसेस सेटअप करे जाएंगे closer to the point of delivery, यानी कि हर लोकेलिटी में छोटे छोटे वेयर हाउसेस सेटअप करे जाएंगे। अभी क्या होता है कि आपकी, जैसे मैं अगर दिल्ली में रहता हूं तो दिल्ली के आउटस्कर्ट्स एरिया में वहां पे बड़े बड़े वेयर हाउसेस बनाए जाएंगे, वहां पे गुड आता है एंड वहां से फिर आपकी डिलीवरी होती है, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। और वो उन वेयर हाउसेस में बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, मतलब आप जितना भी इमेजिन कर सकते हो उतने वेयर हाउसेस में होते हैं। पर इसमें क्या होता है, माइक्रो वेयर हाउसेस होंगे। माइक्रो वेयर हाउसेस का मतलब एक ये भी है कि सारे या फिर डार्क स्टोर्स जिसकी मैं बात कहूंगा, ठीक है, तो वो रखे जाएंगे और उनमें कुछ लिमिटेड आइटम्स ही रखी जाएंगी। जैसे मैंने बेसिक ग्रोसरीज आपको बताया जो डेली यूज के लिए होता है, जैसे मिल्क हो गया, एग्स हो गया, आपकी वेजिटेबल्स भी हो गई, तो इस टाइप की चीजें जो पेरिशेबल होती हैं उनको रखा जाएगा। And these will be set up at different places, मतलब जो सिटीज हो गई आपकी, वहां पे सिटीज के बीच में पास पास लोकेशन में आपको डिलीवर करा जाएगा, वहां पे सेटअप करे जाएंगे। सो, इसके क्या दो वर्किंग प्रिंसिपल्स हैं, it believes in setting up of micro warehouses located closer to the delivery point, point of delivery. जैसे राजेंद्र नगर में मैं रहता हूँ तो यहाँ पास में भी एक छोटा सा माइक्रो वेयर हाउस होगा, पटेल नगर में आपका, करोल बाग में एक माइक्रो वेयर हाउस होगा आपका। And restricting stocks at these dark stores, in micro warehouses को डार्क स्टोर्स भी कहेंगे। मैं डार्क स्टोर्स के बारे में बताऊंगा कि these warehouses are only exclusively set up for online delivery of groceries.
सो ये जो डार्क स्टोर्स हैं इन पे स्टॉक्स क्या रहेगा, it will be focus set of under 2000 high demand items. ऐसी आइटम्स जिनकी बहुत ज्यादा डिमांड रहती है डे टू डे बेसिस पे, जैसे मैंने आपको बताया मिल्क हो गया, अब वो नॉर्मली कंज्यूम करता ही है, वाटर बॉटल्स हो गई, इस तरीके की आइटम्स वो यहाँ पे रखी जाएँगी as against the traditional formula of well stocked large format warehouses that are located on the outskirts of towns and cities. और नॉर्मली क्या होता है कि अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो दिल्ली गुड़गांव हाईवे पे हो गया, वहां पे आपका कोई बड़ा सा वेयर हाउस बना दिया, बहुत ही बड़ा, जिसमें पता नहीं कितनी हजारों आइटम्स होंगी। पर यहाँ पे क्या होगा, माइक्रो वेयर हाउस होगा जिसमें लिमिटेड आइटम्स रखी जाएंगी एंड मेनली उन आइटम्स का ही जिनकी डिमांड ज्यादा रहती है, अननेसेसरी क्लटर नहीं करेंगे। तो ये इसका वर्किंग मॉडल है, ये प्रिंसिपल है। अब मैंने आपको एक टर्म बताई थी डार्क स्टोर्स के बारे में। जब मैंने डार्क स्टोर्स कभी पहले पढ़ा था तो मुझे लगता था क्या होती है डार्क स्टोर, क्या ये डार्क वेब के कंटेक्स्ट में है, डार्क नेट के कंटेक्स्ट में है, क्या होता है। तो अब डार्क स्टोर्स के बारे में बात करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो Q COMMERCE है, it is highly dependent on these dark stores, that is fulfilment centres that are located in densely populated areas. जैसे मैंने आपको बताया था कि पॉइंट ऑफ डिलीवरी के पास ही रखा जाता है, to enable drivers to pick up and deliver stock super fast. ठीक है, तो आपके डेंसली पॉपुलेटेड एरिया में जैसे मैंने आपको बताया कि अब ये मैं राजेंद्र नगर में रहता हूं, तो राजेंद्र नगर से वहां पे आपका करोल बाग पास में ही है, तो करोल बाग में एक बड़ा सेंटर है आपका, मार्केट सेंटर है, तो वहां पे एक माइक्रो वेयर हाउस सेटअप करा जाएगा, वहां पे डिलीवर, ड्राइवर जाएगा, वहां से पिकअप करेगा और एकदम से आपका 10 मिनट के अंदर आपका डिलीवरी कर देगा। The term dark store is also known as dark shop, supermarket और dot com centres. So this refers to a retail outlet or a distribution center that caters exclusively for online shopping. इसमें ये नहीं है कि नॉर्मली एक बड़ा सा वेयर हाउस है जैसे बिग बाजार वगैरह के हो गए, आपके सुपरमार्केट हो गई, तो उसमें क्या होता है रिटेल भी हो जाता है आपका और ऑनलाइन का भी आपका कर सकते हैं वो। पर ये जो आपके हैं स्टोर्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया डार्क स्टोर्स हो गया, ये एक्सक्लूसिवली आपकी ई कॉमर्स के लिए ही है। ऐसा नहीं है कि रिटेल आउटलेट्स पे जैसे आपका होता है ना कि आ, बड़ी आपकी मार्केट होती है, होलसेल की कोई मार्केट होती है, फिर वो रिटेलर्स को प्रोवाइड करते हैं, या फिर बड़े वेयर हाउसेज होते हैं वो नॉर्मल आपके लोकल रिटेलर्स को प्रोवाइड करते हैं। पर ये यहाँ पे सिर्फ आपके डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर है, ये सिर्फ ऑनलाइन मार्केटिंग मार्केट को ही केटर करते हैं, तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होती, क्लटरिंग नहीं होती। तो इसको क्या कहा जाता है, dark store, dark shop, dark supermarket और डॉट कॉम सेंटर्स। ये इनके काफी अलग अलग नाम है, तो ये आप देख सकते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगी आपको। तो ये डार्क स्टोर्स होते हैं और यही की रोल इनका प्ले करते हैं। और अगर हम जैसे आप बात करें कि Q COMMERCE की बात करें, if you talk about like the various stages of commerce की अगर बात करें, तो फर्स्ट जनरेशन ऑफ कॉमर्स में क्या होता था, पहली बात होती थी सेल्फ सर्विस होती थी, आप दुकान पे जाते थे, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड जनरेशन ई कॉमर्स आया। फर्स्ट जनरेशन वो तो कॉमर्स था, उसमें ई एस्पेक्ट नहीं था। अगर पुराने टाइम की बात करें, आप नीचे वहाँ पे बनिए की दुकान पे जाते थे, वहाँ से आप खरीदते थे, सेल्फ सर्विस होती थी, बात खत्म। सेकंड जनरेशन ई कॉमर्स में क्या आया, डिलीवरी में दो तीन दिन लग रहे हैं। आप अमेजोन से बात कर रहे हैं, अमेजोन अभी भी है और again it will also reinvent itself. पर उसमें क्या होता है, आप कुछ ऑर्डर करते हैं, दो तीन दिन चीज़ों में लग जाते हैं, या फिर आपके होता है कि प्राइम मेंबरशिप है या फिर कुछ एक्सक्लूसिव मेंबरशिप है, चलो एक दिन में हो गई, वो भी डिपेंड करता है फ्रॉम आइटम टू आइटम, उसके लिए you have to pay extra. पर नॉर्मली कोई भी चीज़ को दो तीन दिन लग जाते हैं। जैसे मैंने कुछ टाइम पहले बिग बास्केट और ग्रोफर से कुछ टाइम पहले मैंने खाने की चीज़ें ऑर्डर करी थी, आपका प्रोमोग्रेनेट हो गया, अनार हो गया, फ्रूट्स हो गए, उनको भी दो तीन दिन लग रहे हैं आने में। थर्ड जनरेशन ई कॉमर्स और की बात करें जो Q COMMERCE है, तो फर्स्ट जनरेशन एक नॉर्मल कॉमर्स है, सेकंड जनरेशन ई कॉमर्स है, थर्ड जनरेशन में ई Q COMMERCE है। तो इसमें एक घंटे के अंदर डिलीवरी हो जाती है, इनफैक्ट दस पंद्रह मिनट के अंदर डिलीवरी हो जाती है। यह एस्पेक्ट है। फर्स्ट जनरेशन कॉमर्स की बात करें तो ऑल प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, ऐसा नहीं कि सारी एक ही दुकान पे, पर एटलीस्ट अगर आप किसी मार्केट में जाएंगे तो वहां पे सब कुछ रखा होगा वहां पे, ठीक है। ई कॉमर्स की अगर बात करें, सेकंड जनरेशन की बात करें तो मेन प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, ऑलमोस्ट सारी चीजें मिल ही जाएंगी, बट स्टिल थोड़ी बहुत लिमिटेड रहती है, क्योंकि बेसिक बड़े जो ई कॉमर्स की बात करें आप तो किसी एक बड़ी मार्केट में जाइए, जैसे मैं करोल बाग की बात करूँ, वहां जाऊंगा कुछ ना कुछ मैं मिल ही जाएगा अलग अलग दुकानों से। ई कॉमर्स की बात करूँ अगर आपकी, तो सारे कुछ मेन प्रोडक्ट्स अवेलेबल होंगे, कुछ जगह पे लिमिटेशंस रहेंगी। Q COMMERCE की बात करें तो यहाँ पे स्मॉल सिलेक्शन है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है अगर हम माइक्रो वेयर हाउस सेटअप कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें प्रोवाइड कर पाएंगे, सारी चीज़ें एक जगह पे रखना भी कोई सेंस नहीं करता बिजनेस मॉडल के पॉइंट ऑफ व्यू से। द फर्स्ट जनरेशन की बात करें, that is done by the privately owned car आपसे होता था, आप जाते थे दुकान पे अपनी कार में जाते थे। यहाँ पे आपका ई कॉमर्स की बात करें तो एक डिलीवरी ट्रक होता है आपका, ठीक है, और जो एक डिलीवरी ट्रक होता है नॉर्मली होता है तो उसमें बहुत सारी आइटम्स रखी जाती हैं, तो उससे ज़्यादा वेयर हाउसेस से वगैरह आपकी ट्रैवलिंग होती है। पर Q COMMERCE की बात करें तो मेनली टू व्हील्ड व्हीकल्स और इनफैक्ट मतलब आपके टू व्हीलर हो गए, जैसे स्कूटर हो गया आपका, मोटर बाइक हो गई, और इनफैक्ट साइकिल्स भी हो सकती हैं, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन कॉमर्स में बात करें तो सुपर स्टोर होता था। सेकंड जनरेशन में मतलब ई कॉमर्स की बात करें तो मेगा वेयर हाउसेस इसका एस्पेक्ट आपका फैसिलिटेट करते हैं। और यहाँ पे Q COMMERCE में देखा जाए तो लोकल स्टोर्स और वेयर हाउसेस, माइक्रो वेयर हाउसेस की बात करें, ठीक है। अब इसकी सर्विसेज एक्सेस कौन करता है? फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन में, यानी कि बेसिक कॉमर्स और ई कॉमर्स में देखा जाए तो three to four people household, अगर न्यूक्लियर फैमिली की बात करें तो वो इसे एक्सेस करते हैं। पर जो थर्ड जनरेशन आपका है यानी कि Q COMMERCE है, often single person household, वो इसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि इन्हें होता है कि जल्दी से इनको कोई चीज़ चाहिए होती है, टाइम नहीं है। इसका रीज़न क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है।
और फर्स्ट और सेकंड जनरेशन में जैसे आपका बात करें तो वहाँ पे डिस्काउंट बहुत ज़्यादा होता है। जैसे आपने सुना होगा फ्लिपकार्ट का या फिर बिग बाज़ार का मेगा सेल डे होता है, तो उस तरीके से आपकी उस चीज़ में डिस्काउंट पे ज़्यादा आपका फोकस रहता है। तो उसमें रहता है कि चलो डिलीवरी अगर थोड़ा टाइम लेट भी हो जाए तो कोई बात नहीं है, पर डिस्काउंट मैटर करता है, तो बल्क में लोग खरीद लेते हैं। यहाँ पे थर्ड जनरेशन में होता है कि थोड़े पैसे लगेंगे पर स्पीड यहाँ पे ज़्यादा मैटर करती है, क्योंकि अब हम लोगों को ई कॉमर्स के लिए इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हो चुके हैं कि अब हमें, और कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, तो इतने सारे आपके आउटलेट्स हैं, मतलब इतने सारे आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, तो हम किसी से भी ऑर्डर कर सकते हैं। और हमें होता है कि जल्दी हमें चाहिए कोई चीज़, टाइम बहुत ज़्यादा मैटर करता है, तो इस कंटेक्स्ट में स्पीड ज़्यादा मैटर होती है। तो फ्रेंड्स अगर कभी ई कॉमर्स के ऊपर कभी एस्से भी आ सकता है, ये एस्से के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट जनरेशन और थर्ड, फर्स्ट सेकंड और थर्ड जनरेशन के बीच में आप, आप डिफरेंस बता सकते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो again you can always quote this, और इस तरीके से अगर आप टेबल ऑफ कंटेंट बना के एक्सप्लेन करेंगे इवैल्यूएटर के लिए बहुत ईजी रहेगा और वो आपको खुश होकर नंबर भी ज़्यादा दे देगा। अब अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें यहाँ पे, अगर बाहर की बात करें तो डिलीवरी हीरो, गोरिल्लास करके ऐसे, जोकर करके भी है, तो ऐसे काफ़ी सारे आउटलेट्स हैं। अगर इंडिया की बात करें तो मैंने आपको बताया कि ये आपका ग्रोफर्स ने तो ब्लिंकिट अपने आप को कर ही दिया है, ठीक है, स्विगी की कर रहा है, डुंजो जो साथ में बिग बास्केट है which is owned by the Tata group है, तो वो भी अपने आप को Q COMMERCE में ला रहा है। इनफैक्ट मुंबई बेस्ड एक जेप्टो करके है, वो भी इस चीज़ में आपका एंट्री कर रहा है Q COMMERCE में। स्विगी ने भी बात करी है तो उसने भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। स्विगी की वैसे डिलीवरी काफ़ी पुअर होती थी, पर काफ़ी टाइम से मैं खुद देख रहा हूँ कि उसकी डिलीवरी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है। So Swiggy also said that by January 2022, यानी कि नेक्स्ट ईयर में, it will make delivery in 15 minutes through network of dark stores. जो आपका है ग्रोसरीज आपके इन्वेस्ट करने के लिए, ग्रोसरी आपका, तो वो भी आपका प्रोवाइड कराया जाएगा डार्क स्टोर्स के लिए। तो सारे बहुत जो ई कॉमर्स के आपके डिलीवरी पार्टनर्स है वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो रहे हैं। अब हम आते हैं इसके एनालिटिकल एस्पेक्ट पे कि क्यों इतना ज़्यादा Q COMMERCE आपका बढ़ रहा है, ठीक है। Q COMMERCE में हम, मैंने आपको बताया था कि डिलीवरी जल्दी चाहिए होती है और क्यों इतना ज़्यादा स्पीड पे इतना एम्फेसिस है। बिजी लाइफस्टाइल्स, अर्बनाइजेशन, अब आजकल हर कोई बिजी हो चुका है तो उनको लगता है कि चलो यार पैसे थोड़े से डाल लेते हैं पर डिलीवरी जल्दी हो जाए, हमारे पास टाइम नहीं है कि बिल्कुल शॉपिंग करने के लिए, ग्रोसरी शॉप तक जाने के लिए भी, तो भाई पैसे ले ले बस काम कर जाओ। तो बिजी लाइफस्टाइल हो गया, अर्बनाइजेशन हो गया, न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई, ऐसा नहीं है कि अब कोई सिंगल बंदा रह रहा है तो अब वो ग्रोसरी शॉप पे भी जाए, ऑफिस का भी काम करे, घर के भी काम देखे, तो उसे लगता है यार कि घर पे कोई सामान छोड़ के चले जाए, पैसे ले जाए, वो अपना प्राइवेट सेक्टर अपना अर्न इतना मनी प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। स्मॉलर हाउस होल्ड जैसे मैंने बताया। फिर कोरोना वायरस के चक्कर में लोगों को अभी भी लगता है, अभी भी काफ़ी लोगों को फोबिया है, and that is right also, क्योंकि अब नया वेरिएंट आ रहा है, ओमिक्रॉन करके आ रहा है, जैसे वेरिएंट आ चुका है, तो कुछ ना कुछ आ रहे हैं, तो लोगों को बाहर जाने में डर लग रहा है, उन्हें लग रहा है कि ग्रोसरीज हमारी घर पे दे दे, हमें टच नहीं चाहिए, नो कॉन्टैक्ट सर्विस हमें चाहिए। एंड एजिंग पॉपुलेशन, जैसे मैं अपने घर के बाहर एक आंटी को देखता हूँ, वो क्या करती है, पुराने ज़माने में क्या होता था, अब जिनकी एज हो जाती है या फिर ओल्ड कपल है वो क्या करते हैं, सेकंड फ्लोर से एक बाल्टी लेके नीचे रखते हैं ताकि उसमें से लोग अपना मतलब सब्जी वाला सामान दे के चले जाए, पर वो कितने टाइम तक रहेगा, तो लोगों को लगता है कि यार अब सब्जी वाले को कहते हैं ऊपर ही आ जाए, इससे अच्छा उसको पैसे दे देते हैं। तो सिमिलरली इसकी रिप्लेसमेंट के लिए Q COMMERCE भी आ गया है। तो ये मेन फैक्टर्स है, busy lifestyle, urbanization, smaller household, COVID nineteen and ageing population, ये इसके पांच फैक्टर्स हैं। और मेन जो इसको बूस्ट आया वो कोरोना वायरस के चक्कर में ही आया है, ठीक है। एंड साथ में राइजिंग एक्सपेक्टेशन, कोरोना वायरस में फिर भी लोगों को था कि डिलीवरी टाइम पे आ रही है कोई नहीं, पर अब कोरोना वायरस जैसे जैसे खत्म हो रहा है और लोग बाहर जा रहे हैं काम करने के लिए, काफ़ी बिजी हो चुके हैं वर्क शेड्यूल में अपने, तो उनको लगता है कि ठीक है इससे बेटर रहेगा कि हमारे पैसे लग जाए पर हमारे डिलीवरी हमें जल्दी दे दे, ठीक है। अब इसके बेनिफिट्स देखते हैं। बेनिफिट्स इसके एक तो यही बताया कि ऑब्वियस ही बात है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन तो है ही, कंपटीशन बढ़ेगा, सर्विस इंप्रूव हो रही है, जैसे आपने सिटीजन सेंट्रिक सर्विस के बारे में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन की रिपोर्ट में भी पढ़ा है, तो ये इसके बेनिफिट्स हैं। साथ में है the lack of overheads in operating a Q commerce business translate in the possibility of even small और medium size enterprises entering the market. साथ में इसका ये भी है कि लोकल बिजनेस जैसे हो गए, अब जैसे मैं अपने घर में हूँ, नॉर्मली अगर मुझे डिलीवरी करनी है तो पता नहीं कहाँ से डिलीवरी आएगी, पर Q COMMERCE के कंटेक्स्ट में क्या होगा, जो लोकल वेयर हाउसेस है, जो लोकल आपके मार्केट्स भी हो गए, रिटेल आउटलेट्स हो गए, वहां से आपके जो गुड्स होंगे वो डिलीवर होंगे, तो एक लोकल इकोनॉमी को भी बेनिफिट मिलेगा, ये भी इसका ज़्यादा बेनिफिट है। और साथ में अगर अर्बनाइजेशन के कंटेक्स्ट में देखें तो ट्रैफिक भी आपका कम होगा क्योंकि वहाँ पे टू व्हीलर से डिलीवरी हो रही है, और एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है क्योंकि कुछ केसेस में तो साइकिल से भी डिलीवरी हो रही है आपकी। तो ये इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, क्योंकि मैंने बताया कि डिलीवरी जो वेयर हाउस है वो बात पास में ही है और कुछ लिमिटेड आइटम्स ही हो रही है, तो हो सकता है कि फ्यूल बचाने के लिए, पेट्रोल के पैसे बचाने के लिए साइकिल से ही डिलीवरी करते हैं दस पंद्रह मिनट में, तो ये इसके बेनिफिट्स हैं। पर क्वेश्चन अब ये आता है कि प्रॉफिटेबल है या नहीं है। देखा जाए तो Q COMMERCE के बारे में नहीं, ओवरऑल ई कॉमर्स के बारे में भी, जोमेटो स्विगी के जो डिलीवरी पार्टनर्स हैं उनके बारे में भी अगर देखा जाए तो लोग कहते ही हैं कि डिलीवरी पार्टनर्स को ज़्यादा कुछ पैसे मिलते हैं नहीं, so it's not much profitable, low profit आपका मार्जिन इस पर रहता ही है, ठीक है। But it doesn't mean that profitability is impossible, especially with delivery fees and wider opportunities such as retail partnerships and advertising. तो एडवर्टाइजिंग के थ्रू, रिटेल पार्टनरशिप के थ्रू, और साथ में ये हो सकता है कि ई कॉमर्स में तो फिर भी मार्जिन थोड़ा कम रहता है, पर Q COMMERCE में जब आपकी डिलीवरी इतनी जल्दी हो रही है तो हो सकता है कि उसमें वहां पे फीस के चक्कर में ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो जाए।
और कस्टमर सेटिस्फैक्शन इसका ज़्यादा होता है, इसमें ज़्यादा मैटर करता है। तो ये हो सकता है कि अगर सर्विस अच्छी रही, अगर प्रॉफिटेबल अगर रही तो हो सकता है प्रॉफिटेबल भी बन जाए। अब फ्यूचर की बात में करें तो क्या है, तो फ्यूचर का इसमें यही है कि कस्टमर एक्सपीरियंस पे ज़्यादा इसमें मैटर करता है, टेक्नोलॉजीज पे किससे बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि टेक्नोलॉजीज इसमें किस तरीके से रोल प्ले करते हैं। तो इसके ऊपर Q COMMERCE का अगेन फ्यूचर डिपेंड करता है, क्या टेक्नोलॉजीज रहेंगी, बहुत सारे जैसे कंपटीशन तो बढ़ेगा, उसमें किस तरीके से कॉम्पिटिटर्स इसको रोल प्ले करते हैं, कितने ज़्यादा तक वो जैसे डिलीवरी की बात करते हैं कि क्या 15-20 मिनट में डिलीवरी आपकी पॉसिबल है नहीं है, अगर वो सस्टेन कर पाते हैं then definitely it has a future. तो फ्रेंड्स ये था मेरा लेक्चर Q COMMERCE के ऊपर, जिसके साथ मैंने आपको काफ़ी सारी डायमेंशंस बताई, क्या डेवलपमेंट चल रही हैं, क्यों हो रही हैं, आगे फ्यूचर क्या है, और साथ में मैंने आपको ई कॉमर्स की ओवरऑल देखा जाए तो तीन जनरेशन भी मैंने बताई आपकी, first generation of commerce, second generation which is e commerce and third is Q commerce, ये मैंने आपको बताया। तो ये एसए के लिए, प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया, और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine three one nine zero five seven six zero zero. अगर आपकी कोई भी क्वेरी है then please feel free to connect with us. कोई भी आपका डाउट है इस lecture related, course related, then feel please feel free to connect with us. और आप हमारे सेंटर भी आ सकते हैं, बड़ा बाजार मार्ग में, ओल्ड राजेंद्र नगर में। So friends, this is Deepak Singh on behalf of A Cube IAS. Bye, thank you.